जय हिंद दोस्तों, आज की कक्षा में हम पढ़ेंगे sthaniya maan और रोमन अंक। उससे पहले हम पिछली कक्षा से दो और टॉपिक हैं, जैसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है purevarti sankhya, purevarti sankhya और anuvarrti sankhya, anuvarrti sankhya, ठीक है। तो purevarti sankhya क्या बोलते हैं, जैसे आपको आ जाए कि दस के दस का purevarti sankhya लिखिए, दस का purevarti sankhya ज्ञात करिए। तो purevarti sankhya ज्ञात करना है तो दस में से एक घटा दीजिए, कितना बचा, दस में से एक घटा देंगे तो कितना हुआ, नौ, ठीक है। ऐसे पूछ दे कि अट्ठाईस का पूर्ववर्ती बताइए, तो अट्ठाईस का पूर्ववर्ती क्या हो जाएगा, अट्ठाईस में से एक घटा दीजिए सत्ताईस। पूर्ववर्ती का मतलब पीछे वाली क्रम की जो संख्या है वो बताना है, ठीक है। जब भी पूर्ववर्ती पूछेगा आपको तो आप एक घटा के संख्या लिख देंगे, उसी संख्या में से एक घटा देंगे, जो मान आएगा वो लिख देंगे, ठीक है। इसी प्रकार से आपके एग्जाम में पूछता है anuvarrti sankhya, क्या पूछता है, anuvarrti sankhya. अब anuvarrti sankhya ज्ञात करना है तो इसके लिए क्या करेंगे, उसमें माइनस वन कर रहे थे, इसमें हम प्लस वन करेंगे। जैसे मान जाए पैंतीस, मान मान लीजिए आगे एग्जाम में आपके पैंतीस का anuvarrti sankhya ज्ञात करें, क्या होगा, ऐसे पूछ दे तो पैंतीस में एक जोड़ दीजिए, पैंतीस प्लस एक बराबर छत्तीस। मतलब जब पूर्ववर्ती आएगा तो एक घटाएंगे और जब अनुवर्ती आएगा तो एक जोड़ देंगे। इसी प्रकार से हमें सवाल को लगाना है। सिंपल है, बस कुछ करना नहीं, नाम से कंफ्यूज मत। पूर्ववर्ती मतलब पहले, अनुवर्ती मतलब बाद। पूर्ववर्ती में घटाना है, अनुवर्ती में एक जोड़ देना है, ठीक है। अब आते हैं हम आज अगले टॉपिक पे, जो है आपका sthaniya maan, ठीक है। sthaniya maan आ जाता है आपके एग्जाम में निकालने के लिए, ठीक। तो sthaniya maan में क्या होता है कि कोई संख्या दे देगा और उसके किसी अंक का, एक अंक दो अंक का आपसे sthaniya maan पूछ देगा, पूछ देगा, जिसे place value भी आप इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई संख्या है सेवन सिक्स टू वन, ठीक है। तो किसी भी संख्या में सबसे पहले क्या होता है, इकाई, इकाई, फिर उसके बाद अगला अंक दहाई कहलाता है, फिर उसके अगला अंक सैकड़ा कहलाता है, उसके अगला अंक हजार कहलाता है, ठीक है।
तो इसी तरीके से क्या करना है, कैसे ही आएगा, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख, इसी तरीके से आपको ये पैमाना तो पता ही है। तो इसी तरीके से आपको क्या करना है कि मान लीजिए जैसे दो है, इस संख्या में एक अंक दो है, तो दो किस अंक पे है, दहाई पे। दहाई का मान होता है दस। छः के छः है, छः का जो सैकड़े पे सैकड़ा का मतलब सौ, सात जो है हज़ार पे है तो हज़ार मतलब एक हज़ार। तो इस तरीके से अगर इस संख्या में पूछ दे कि सात का place value, सात का स्थानीय मान क्या होगा, तो आप देखेंगे कि सात किस पोजीशन पे है, तो सात इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार हज़ार पे है, तो हज़ार से सात में गुणा कर देंगे, जो इसका मान है सात, उसका place value स्थानीय मान हज़ार, हज़ारवें के स्थान पे है, और उससे गुणा कर देंगे तो ये आपका आ जाएगा स्थानीय मान। ठीक है, इसी में पूछ दिया आपका दो का स्थानीय मान, तो दो गुणे इकाई और दहाई पे है तो दो गुणे दस बराबर बीस। इसी तरीके से आपको सवाल लगाने हैं। ठीक है, तो स्थानीय मान में कुछ नहीं करना है, बस आपको अंक और वो किस प्लेस पे है, इकाई पे है कि दहाई पे है, उसका मान। इकाई पे आ जाएगा तो इकाई का मान एक होता है, एक का गुणा उस संख्या में कर देंगे, मतलब जो संख्या होती है वही इकाई का place value होगा। जैसे मान लीजिए आ जाए कोई बड़ी संख्या six nine seven five two one, मान लीजिए फोर है। ठीक है, अब इसमें पूछ दे सात का स्थानीय मान या पूछ दे नौ का स्थानीय मान, तो नौ का स्थानीय मान निकालना है हमें। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि नौ किस जगह है, तो इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, तो दस हज़ार पे है, तो नौ में दस हज़ार का गुणा कर देंगे तो कितना आया, नब्बे हज़ार। ये आ गया आपका स्थानीय मान। इसी में पूछते हैं आपका पाँच का, तो पाँच का स्थानीय मान करेंगे तो इकाई दहाई सैकड़े पे है, तो पाँच गुणे सौ मतलब पाँच सौ, इसका स्थानीय मान पाँच सौ आ गया। ऐसे ही सवालों में पूछ देता है आपसे, एक ही संख्या दे देगा और पूछ दे, दे पूछ देगा कि आपको दो संख्याओं के स्थानीय मान का अंतर पूछ दिया या फिर जोड़ पूछ दिया, ऐसे भी सवाल पूछ सकता है। जैसे एक संख्या है एट सिक्स सेवन फाइव और दूसरी संख्या है टू नाइन सिक्स फोर, इसमें पूछ दिए कि इसके हज आठ का स्थानीय मान और इसके दो के स्थानीय मान का अंतर बताइए, ऐसे पूछ दे। तो इसमें आठ का स्थानीय मान क्या होगा, आठ गुणे इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार पे है हज़ार, मतलब आठ हज़ार, और इसका क्या है, दो गुणे ये भी हज़ार पे, दो गुणे हज़ार मतलब दो हज़ार। अब इसका अंतर पूछ दिया तो आठ हज़ार में से दो हज़ार घटा दीजिए, तो कितना आ गया, छः हज़ार। इस तरीके से आपको सवाल पूछ सकता है थोड़ा सा घुमा के। चाहे एक ही सवाल में बोल देगा कि आठ का स्थानीय मान और छः का स्थानीय मान के अंतर बताइए, तो आठ का आठ हज़ार है, छः का हम निकाल लेंगे इकाई दहाई सैकड़ा छः सौ, तो आठ हज़ार में से छः सौ घटा दिए, जीरो जीरो, दस में छः गया चार और सात, चौहत्तर सौ आ गया। इस तरीके से भी सवाल पूछ सकता है, अलग अलग संख्या दे दे या एक ही संख्या दे दे, इस तरीके से संख्या दे देगा और आपको सवाल सॉल्व करना होगा। ठीक है, ऐसे आप सवाल लगा सकते हैं। अब आगे हम देखते हैं रोमन अंक। रोमन अंक में आपको एकदम सिंपल तरीके से बताएंगे, जिससे आपको रोमन अंक बदलने में आसानी होगी। ठीक है, हमारा अगला टॉपिक है रोमन अंक या रोमन संख्या। ठीक है, ठीक। अब क्या करना है कि आपको पहले तो कुछ चीज़ें इसमें याद करना है कि किसको किससे निरूपित करते हैं। जैसे आई, आई मतलब एक, दो आई रहेगा तो मतलब क्या है, दो डंडी अगर ऐसे ऐसे है, अलग अलग लिख सकते हैं आप ऐसे, तो ये हो गया आपका दो। अगर ऐसे ही तीन है तो ये तो सिंपल है, तो ये आपका तीन हो गया। ठीक है, अब अगला टॉपिक हमारा है रोमन अंक या रोमन संख्या, जिसमें आपको क्या करना है कि कुछ चीज़ों को थोड़ा सा बस हल्का सा याद करना पड़ेगा। जैसे ये सिंबल आई जो है ये आपका किसका है, एक का है। ऐसे ही दो आई रहेगा तो ये सिंबल है आपका दो का। ऐसे ही तीन रहेगा तो ये सिंबल है आपका तीन का। ठीक है, पाँच का होता है आपका भी, पाँच का भी होता है। चार का क्यों नहीं बताया, क्योंकि पाँच में से एक घटा देंगे तो चार आ जाएगा, तो पाँच के पीछे एक आई लगा देंगे, एक घटा दिए तो हो गया ये चार। तो इस तरीके से हम लिखते हैं, ये उल्टा लिख दिया हमने, ये ऐसे कर देंगे तो ये हो जाएगा चार। अब हमें छः लिखना है तो भी के आगे एक लगा दिए तो ये हो गया छः, भी के आगे दो लगा दिए तो ये हो गया सात, भी मतलब पाँच, पाँच दो सात, भी के आगे तीन, तीन का लिख दिया पाँच तीन आठ। ठीक है, इस तरीके से हमें बनाना है। कुछ नियम होंगे जो आगे मैं आपको बता दूंगा, जिससे आपको बहुत आसान तरीके से समझ में आ जाएगा। <clears throat> अब इसको दस को समझ लीजिए, एक्स जो होता है ये दस को दिखाता है, ठीक है। दो एक्स रहेगा तो ये दिखाएगा आपको दस दस बीस को, तीन एक्स है तो ये आपको दिखाएगा दस दस बीस दस, एक एक्स दस को तो तीन दस, तीन एक्स तीस को, तीन गुणे दस तीस हो गया। एल जो है ये दिखाता है आपको पचास को, सी जो है ये आपको दिखाता है सौ को, ठीक है। सी सी आपको किसको दिखाता है, सौ को, ठीक है। इसी तरीके से आपको डी जो है वो दिखाता है आपको पाँच सौ को। डी कितने दिखाता है, डी दिखाता है पाँच सौ को, और एम दिखाता है हज़ार को। ये आपको याद करना पड़ेगा। आई से लेके भी, एक्स, डबल एक्स, तीन एक्स, एल, सी, डी, एम, ठीक है। इसको आपको याद करना है। बाकी कुछ नियम है जो रोमन अंक को बनाने में आपकी सहायता करेंगे, वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद उस नियम के आधार पे हम लगाएंगे क्वेश्चन को तो हो जाएगा। जैसे एक नियम है कि आई, एक्स और सी तीन बार रिपीट हो सकता है, तीन बार रिपीट हो सकता है, रिपीट हो सकता है, मतलब तीन बार से ज़्यादा आप नहीं लिख सकते हैं। जैसे आपको तीन लिखना है तो आप क्या करते हैं, तीन आई लिख दिए। आपको तीस लिखना है तो आप क्या किए, एक्स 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 लिख दिए। आपको तीन सौ लिखना है, तीन सौ लिखना है तो आप क्या किए, सी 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 ट्रिपल सी लिख दिए। ये आप लिख सकते हैं, तीन बार मैक्सिमम रिपीट होगा, नहीं तीन से ज़्यादा। जैसे आप चालीस लिखना है तो चार टू एक्स नहीं लिख सकते, चार सौ लिखना है तो आप चार टू सी नहीं लिख सकते। ये नहीं है, मतलब कितनी बार मैक्सिमम रिपीट होगा, तीन बार, ठीक है। अगला जो आपका एक नियम है, रूल नंबर टू, V L D, मतलब पाँच वाला सिंबल, पचास वाला सिंबल और डी किसका है, पाँच सौ। ये कभी रिपीट नहीं होता है, नेवर रिपीट, नेवर रिपीट। अब ये इंग्लिश में मैंने लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं, ये कभी ये रिपीट नहीं होगा, ठीक है। वी एल डी, जैसे वी एल डी कभी रिपीट नहीं होगा। जैसे आपको सौ लिखना है तो आप एल एल करके नहीं लिख सकते, समझ में आया। पचास को आप एल लिख सकते हैं, लेकिन सौ को आप ऐसा नहीं है कि जैसे तो आप एक्स को क्या कर रहे थे, एक्स एक्स लिख दे रहे थे तो बीस हो जा रहा था। अब आपको सौ लिखना है तो एल एल आप नहीं लिख सकते, ये गलत हो जाएगा। डी आप रिपीट नहीं होगा, भी रिपीट नहीं होगा, ठीक है। दस लिख रहे हैं तो दस एक्स से होता है, ये नहीं कि आप भी भी दो ठो लिख दिए, ये गलत हो जाएगा, समझ में आया। तो ये कभी रिपीट नहीं होता है, भी एल और डी कभी रिपीट नहीं होता है, याद रखिएगा। अगला है, तीसरा है कि किसी भी नंबर के बाएं लिखे अंक तथा बाएं लिखा अंक घटेगा तथा दाएं लिखा अंक जुड़ेगा। जैसे हमें नौ लिखना है, ठीक है, नौ लिखना है तो हम क्या करते हैं, x में से i घटा देते हैं। सौ दस में से ये दस है, ये एक है, तो दस में से बाएं लिखा अंक जो होता है दाएं में से घट जाता है, ठीक है। यही हमको ग्यारह लिखना है तो हम क्या किए, दस लिखे और एक आगे इसके लिख दिए, तो ये क्या हुआ, दस और ये एक, ये जुड़ गया, लेकिन ये क्या हुआ, घट गया। तो बाएं लिखा अंक जो होगा ये वाला, वो हमेशा दाएं वाले से घटेगा और दायां जो लिखा है आई वो हमेशा बाएं में जुड़ेगा। ये कब होगा, ध्यान देखिएगा, ज़्यादा में से ही हमेशा होता है। दस ज़्यादा है ना तो इसमें से एक घट गया, दस ज़्यादा है ना इसमें एक जुड़ गया, क्योंकि ये इसके आगे लिखा है, दाएं तरफ लिखा है, ये बाएं तरफ लिखा है इसलिए ये घट गया। ये नियम है, आप याद रखिएगा। अब मान लीजिए एक नंबर है एक्स एक्स आई एक्स, ठीक है, तो आप क्या करेंगे कि इसमें ध्यान देंगे कि जो छोटा नंबर होगा इसमें, जैसे एक्स इसके इधर भी, एक्स इसके एक्स इधर भी है, तो आपको ये नहीं करना है कि हम इसको जोड़ देना है। जो छोटा नंबर होता है वो हमेशा आगे वाले में से घटता है। ऐसे में जहाँ पे आप देखें कि दो नंबर आ गया एक ही जैसा, ये ये आपका दो तरह से एक लग रहा है कि इधर भी एक्स इधर भी एक्स, तो अब क्या करें, इसको अंक बदलने के लिए एग्जाम में आ गया। तो इसमें क्या होगा कि हमेशा जो होगा वो अगले में से घट जाएगा, इसके जो दाएं अंक होगा वो हमेशा घट जाएगा, ये वाला मतलब एक्स एक्स कितना हो गया बीस, एक्स में से ये घट गया दस, दस था ये दस ही ना होता है, ये दो एक्स बीस हो गया, एक्स एक्स दस दस बीस, ये एक्स दस है, ये एक है, दस में से एक घट गया तो नौ, ठीक है, नौ हो गया तो बीस और प्लस नौ कितना हो गया उनतीस। ये उनतीस को लिखने का तरीका है, ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। अब आगे एक नियम अगला और देख लीजिए आप, चौथा, तीन नियम हो गए, चार नियम। पांचवा नियम देखिए कि आई जो होता है स्टार्ट, आई जो है वो हमें जब भी घटेगा बस भी और एक्स में से घटेगा, भी और एक्स में से ही घटेगा। आई जो है वो भी और एक्स में से ही घटेगा, केवल किसमें से, भी और एक्स, मतलब पाँच और दस में से ही घटेगा। छठवां नियम है एक्स जो है वो हमेशा एल और सी में से घटेगा, एल और सी में से घटेगा। दस जो है एक्स जो है एल और सी में से घटेगा। सातवां जो है वो क्या है कि सी हमेशा डी और एम में से घटेगा, डी और एम मतलब पाँच सौ और हज़ार में से घटेगा, डी पाँच सौ एम हज़ार है। इसके बाद एक नियम और है भी एल और डी कभी भी घटता नहीं है, भी एल और डी कभी भी घटता नहीं है। आठवां नियम है, भी एल और डी कभी घटता नहीं है। ये नहीं कि घटा दें, कभी नहीं घटेगा, कभी नहीं घटेगा। ये सब रूल है, आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और एक चीज़ और है, जैसे भी था तो ये पाँच होता है ना, इसके ऊपर जैसे ही बार लग गया तो बार का मतलब हज़ार होता है, तो पाँच हज़ार हो गया। डी है ना तो ये पाँच सौ होता है ना, जैसे ही बार लग जाएगा पाँच सौ हज़ार हो जाएगा, ठीक है। एम एक्स जो होता है दस होता है ना, जैसे ही बार लग जाएगा दस हज़ार हो जाएगा, मतलब बार लगते ही हज़ार से मल्टीप्लाई हो जाता है। तो ये भी याद रखिएगा, बार लग गया मतलब एक हज़ार का गुणा हो गया। भी के ऊपर लग गया तो भी पाँच है, उसके ऊपर लग गया तो हज़ार से गुणा हो गया, ये भी याद रखिएगा। अब मैं कुछ एग्जाम्पल ले लेता हूँ जिसके तहत हम लोग क्वेश्चन करेंगे, ठीक। जैसे अब ले देख लीजिए आप, एग्जाम्पल है कि आपको 109 लिखना है, आपको 109 लिखना है, तो 109 के लिए क्या करेंगे, इसको 100 प्लस 9 कर लीजिए। अब 100 किस किससे लिखते हैं, सी से, और 9 किससे लिखेंगे, एक्स में से आई घटा दीजिए, सी आई एक्स, ये हो गया आपका आंसर। इस तरीके से बनाना है, ठीक है। आगे आ गया मान लीजिए आपके नियम याद रखेंगे तो आपका एकदम आसानी से बन जाएगा। जैसे आपका एग्जाम आ गया छाछठ, छाछठ बनाने के लिए तो पचास दस साठ प्लस छः कर दीजिए, तो पचास क्या हुआ, एल हो गया, दस साठ हो गया एक्स, फिर छः लिखना है तो भी आई लिख दिए, एल एक्स भी आई, ये पाँच और एक, एक छः, तो ये आगे जोड़ देना है। अब ये ऐसा नहीं, जैसे अब आपको मान लीजिए आ गया सौ लिखने के लिए, तो हमने बताया था कि एल एल रिपीट नहीं होगा, तो ये ऐसे नहीं लिखे, सी ही लिखेंगे, ठीक है। अब आ जाएगा आपके मान लीजिए एक सौ नौ जैसे यहाँ पे आया था, आप इसको एल एल आई एक्स नहीं कर सकते, एल एल ऐसे नहीं कि एल एल कर दिया पचास पचास सौ हो गया, ये नौ हो गया, नहीं, क्योंकि एल हमारा रिपीट नहीं होता, इसलिए ये वाला, कुछ लोग कहेंगे कि ये सर क्यों नहीं सही है, नंबर तो ये भी है, लेकिन नियम है कि एल रिपीट नहीं होता है, एल रिपीट नहीं होगा, इसलिए ये वाला सही होगा, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। एक दो एग्जाम्पल और ले लेते हैं हम, जिससे आपको आसानी रहेगी। जैसे बानवे आ गया लिखने के लिए, बानवे, बानवे आ गया तो क्या करेंगे, सी लिखे सौ, सौ में से दस घटा दिए, कितना हो गया नब्बे। सौ में से बाएं जो होता है वो घट जाता है दाएं में से, बड़ी वाले में से, तो सौ सी सौ होता है, एक्स दस होता है, सौ में से दस घट गया नब्बे, और दो कितना लिखते हैं, दो लिख दिए, ये हो गया आपका दो, तो ये हमारा सॉल्व हो गया, बानवे हो गया। ये सौ, सौ में दस घट गया नब्बे, और दो लिख दिया बानवे। इस तरीके से आपको क्वेश्चन करने हैं, ठीक है।
अब आगे जैसे आ गया 120, 120 लिखना है तो 100 लिखे, एक 10 लिखे 110, दो 10 लिखे सी एक्स एक्स मतलब 120 हो गया। इसी तरीके से आपको नियम याद रखेंगे, आपका सवाल सॉल्व हो जाएगा। आज की कक्षा में इतना ही, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।